For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.
Bilaspur airport के रनवे पर टेस्टिंग हुआ फ्लाइट का। एक मार्च से बिलासपुर से दिल्ली होगी विमान सेवा शुरू। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के प्रयासों के चलते एक मार्च से बिलासपुर से दिल्ली और नई दिल्ली से बिलासपुर के लिए विमान सेवा शुरू हो जाएगी। एयरलाइंस के टेस्टिंग फ्लाइट विमान का आज बिलासपुर के चकरभाठा एयरपोर्ट में प्रथम आगमन हुआ। मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि आज बिलासपुर एयरपोर्ट के रनवे पर टेस्टिंग फ्लाइट का प्रथम आगमन हम सबके लिए हर्ष का विषय है। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा, बिलासपुर का यह एयरपोर्ट अब बिलासा देवी केवट एयरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा। मुख्यमंत्री बघेल ने Chhattisgarh मछुआरा समाज एवं मछुआ कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष श्री एम आर निषाद के आग्रह पर इस एयरपोर्ट का नामकरण बिलासाबाई केवटिन के स्थान पर बिलासा देवी केवट के नाम से किए जाने की सहमति दी है। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री बघेल बिलासपुर को एयर कनेक्टिविटी के लिए लगातार प्रयास करते रहे हैं। बीते दिनों नई दिल्ली प्रवास के दौरान केंद्रीय विमानन मंत्री हरदीप पुरी से मुलाकात कर बिलासपुर से दिल्ली, मुंबई और कोलकाता जैसे महानगरों से एयर कनेक्टिविटी की अनुमति देने की आग्रह किया था। बिलासपुर से दिल्ली, मुंबई और कोलकाता जैसे महानगरों से एयर कनेक्टिविटी की अनुमति देने का आग्रह किया था, जिस पर केंद्रीय मंत्री पुरी ने बिलासपुर से दिल्ली के लिए विमान सेवा शुरू करने की घोषणा की थी। बिलासपुर से दिल्ली के लिए A T R seven two aircraft की दो फ्लाइट सोमवार, बुधवार, शुक्रवार और रविवार को संचालित होगी। पहली फ्लाइट दिल्ली से रवाना होकर जबलपुर होते हुए अपराह्न तीन बज के बीस मिनट बिलासपुर पहुंचेगी और तीन बज के पैंतालीस मिनट पर बिलासपुर से प्रयागराज होते हुए वापस दिल्ली लौटेगी। वहीं दूसरी फ्लाइट दिल्ली से प्रयागराज होते हुए शाम चार बजे बिलासपुर पहुंचेगी और साढ़े चार बजे बिलासपुर से ही जबलपुर होते हुए दिल्ली जाएगी। एयर india की सहायक कंपनी एयर अलायंस का विमान बिलासपुर से दिल्ली के उड़ान के लिए बिलासपुर चकरभाठा स्थित बिलासा देवी केवट एयरपोर्ट पर आज दोपहर लैंड किया। मुख्यमंत्री ने अंबिकापुर एयरपोर्ट से विमान सेवा प्रारंभ करने एवं जगदलपुर एयरपोर्ट से महानगरों के लिए विमान सेवा शुरू करने का आग्रह भी किया था, जिस पर केंद्रीय मंत्री ने सकारात्मक पहल का आश्वासन दिया था। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री पुरी को बिलासपुर से दिल्ली के लिए विमान सेवा शुरू करने के लिए एयर अलायंस का विमान भेजने के लिए धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि दिल्ली के लिए विमान सेवा शुरू होने से बिलासपुर और आसपास के अंचल की आर्थिक प्रगति, औद्योगिक विकास में सहायता मिलेगी। वहीं जनता को कम लागत वाली हवाई यात्रा की सुविधा भी उपलब्ध होगी। Clipper28 के लिए मुकेश वर्मा की रिपोर्ट।